Hello students, welcome back to PSC NIOS। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 12th NIOS Geography जिसका कोड है 316, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। मल्टीपल टाइम रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, सो बिफोर the exam आप इन क्वेश्चंस को ज़रूर प्रिपेयर करें। अगर Geography के पेपर का पैटर्न आपको नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा जिससे आप अपने पेपर का पैटर्न समझ सकते हैं। और अगर आपको Chapter wise notes बनाने हैं तो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के थ्रू जाकर के सारे ही चैप्टर्स की प्लेलिस्ट का मैं लिंक दे दूंगी, वहाँ से आप जो है इसके नोट्स भी बना सकते हैं। अगर आपके पास प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं है, सॉल्व असाइनमेंट, सॉल्व Practical, या फिर अगर आप किसी कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो इन सभी चीज़ों के लिए आप हमारे ऐप को ज्वाइन कर लीजिए। ऐप का नाम है PSC Pi Study Circle, जिसको आप गूगल play store से भी डाउनलोड कर सकते हो, अदरवाइज उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूंगी, तो उसको एक बार ज़रूर देख लेना। तो चलिए Geography के पेपर का जो है Geography के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर समझ लेते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही मीडियम में मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करूँगी। अगर ये क्वेश्चन आंसर्स की पीपीटी आपको चाहिए तो इसके लिए आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां से आपको ऑल सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीपीटी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है। तो टेलीग्राम को भी ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पहला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं जो कि है mention any four features of Shivalik range of Himalayas, यानी हिमालय की जो शिवालिक श्रेणी है उनकी उसकी चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। ठीक है, तो आप देख सकते हैं the outer most range of the Himalayas is called the outer Himalayas और शिवालिका, यानी हिमालय जो है उसकी सबसे बाहरी श्रेणी को बाहरी हिमालय या शिवालिक कहा जाता है। दूसरी है these they extend over a width of ten to fifteen kilometre, यानी वे 10 से 15 किलोमीटर की चौड़ाई में फैले हुए हैं। These height varies between 900 metre and 1100 metre, ये ऊंचाई लगभग 900 मीटर और 1100 मीटर के बीच भिन्न होती है। These valleys are covered with dense alluvium rocks. The long valley that lies between the small uh, Himalayas and the Shivaliks is known as the Duns, uh, Dunes and uh, the Dehradun, Kotli Doon uh, and Patli Doon. ये घाटियां घनी जलोढ़ चट्टानों से आच्छादित हैं। छोटे हिमालय और शिवालिकों के बीच स्थित लंबी घाटी को देहरादून, कोटली दून और पाटली दून के नाम से जाना जाता है। तो अभी देख लेते हैं हम सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों आपका, state any two priorities of national water policy adopted in 1987, यानी 1987 में अपनाई गई राष्ट्रीय जल नीति की किन्हीं दो प्राथमिकताओं को बताइए। देखो, some of the important points of NWP 1987 are as follows follows. Water is a prime natural resource, a basic human need and a precious national asset. Planning and development of water resources need to be govern, uh, governed by national perspectives. The prime uh, requisite for resource planning is a well-developed information system.
एन डब्ल्यू यू पी उन्नीस सौ सतासी के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु इस तरीके से हैं। जल एक प्रमुख प्राकृतिक संसाधन है, एक बुनियादी मानव आवश्यकता है और एक बहुमूल्य राष्ट्रीय संपत्ति है। जल संसाधनों की योजना और विकास को राष्ट्रीय दृष्टिकोण से नियंत्रित करने की आवश्यकता है। संसाधन नियोजन के लिए मुख्य आवश्यकता एक सुविकसित सूचना प्रणाली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है differentiate between you know degradation and aggradation, यानी निम्नीकरण और अधिवृद्धि में अंतर स्पष्ट कीजिए। देखो difference differences between aggradations and degradations. Aggradations refers to an increase in the base level of a river, whereas a degradation refers to a decrease in the base level. Aggradations in the more likely to happen in sediment choked rivers, whereas degradation is more likely to happen in sediment starved rivers. देखो उन्नयन और गिरावट के बीच में अंतर। वृद्धि से तात्पर्य किसी नदी के आधार स्तर में वृद्धि से है, जबकि आप अवक्रमण से तात्पर्य क्या है, आधार स्तर में कमी से है। तलछट से भरी नदियां नदियों में वृद्धि होने की संभावना ज़्यादा होती है, जबकि तलछट भूखे नदियों में क्षरण होने की संभावना अधिक होती है। तो ये हमने क्वेश्चन नंबर थ्री देखा है। अभी हम लोग बढ़ लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, differentiate between weather and climate, यानी मौसम और जलवायु में अंतर स्पष्ट कीजिए। देखिए weather reflects short term conditions of the atmosphere while climate is the average daily weather for an extended period of time at a certain location. Weather can change from minute to minute, hour to hour, day to day and season to season. Climate is the average of weather over time and space. मौसम वातावरण की अल्पकालिक स्थितियों को दर्शाता है। देखो यहाँ पर हमसे क्या पूछा है, यहाँ पर वेदर यानी मौसम और क्लाइमेट यानी जलवायु दोनों के बीच में अंतर पूछा है। अगर हम मौसम की बात करें तो मौसम वातावरण की अल्पकालिक यानी थोड़े थोड़े टाइम की स्थितियों को दर्शाता है, जबकि जलवायु एक निश्चित स्थान पर विस्तारित अवधि के लिए औसत दैनिक मौसम है। मौसम मिनट दर मिनट, घंटे दर घंटे, दिन प्रतिदिन और मौसम दर मौसम बदल सकता है, लेकिन जो जलवायु होती है वो समय और स्थान के साथ मौसम का औसत है। तो हमने ये डिफ्रेंशिएट किया है between weather and climate. Now let's see question number five जो कि है explain the climate conditions required for a paddy cultivation, यानी धान की कृषि के लिए आवश्यक जलवायुविक दशाओं को स्पष्ट कीजिए। सो इसका आंसर देख लेते हैं। It is a kharif crop which requires high temperature above 25 degree Celsius. Second है कि high humidity with annual rainfall above 100 centimetre. Third है कि in the areas of less rainfall in grows with the help of irrigation. Fourth है it is grown in the plains of north and north eastern India, coastal areas and the deltaic regions.
देखो, ये खरीफ की फसल है जिसके लिए उच्च तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर की ज़रूरत होती है। 100 सेंटीमीटर से अधिक वार्षिक वर्षा के साथ उच्च आर्द्रता। थर्ड पॉइंट है कि कम वर्षा वाले क्षेत्रों में ये सिंचाई की सहायता से बढ़ता है। यह उत्तर और उत्तर पूर्वी मैदान के उत्तर पूर्वी भारत के मैदानी इलाकों, तटीय क्षेत्रों और डेल्टा क्षेत्रों में उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है state four main sub branches of regional geography, यानी प्रादेशिक भूगोल की चार मुख्य उपशाखाओं का उल्लेख कीजिए। Within physical geography the main sub disciplines are biogeography, the study of the spatial distribution of plants and animals, climatology, the study of climate, hydrology, the study of water, and uh, geomorphology, the study of earth's uh, topographic features. देखो, भौतिक भूगोल के भीतर मुख्य उपविषय हैं, कौन कौन से हैं? जीवनी। जीवनी का मतलब पौधों और जानवरों के स्थानिक वितरण का अध्ययन। इसके अलावा जलवायु विज्ञान, जलवायु का अध्ययन, जल विज्ञान यानी पानी का अध्ययन, और भू आकृति विज्ञान यानी पृथ्वी की स्थलाकृतिक विशेषताओं का अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन है name the northern most range of Himalayas, write its average height from the sea level. Himalaya की सबसे उत्तरी श्रेणी का नाम लिखिए और इस श्रेणी की समुद्र तल से औसत ऊंचाई लिखिए। देखो, it is the most continuous range having an average height of 6000 metre above sea level. The average width of the range of 400 kilometre to 150 kilometre. ये समुद्र तल से 6000 मीटर की औसत ऊंचाई वाली सबसे निरंतर श्रेणी है। सीमा की औसत चौड़ाई 400 किलोमीटर से 150 किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है give two examples each of biotic and abiotic resources, यानी जैविक और अजैविक संसाधनों के दो दो उदाहरण लिखिए। देखो, examples of abiotic factors are water, air, soil, sunlight and minerals. Biotic factors are living और once living organ, organisms in the ecosystem. These are obtained from the biosphere and the capable of reproduction. Examples of the biotic factors are animals, birds, plants, fungi and other similar organisms. अजैविक कारकों के उदाहरण पानी, हवा, मिट्टी, धूप और खनिज है। पारिस्थितिक तंत्र में जैविक कारक जीवित या एक बार रहने वाले जीव हैं। ये जीव मंडल से प्राप्त होते हैं और प्रजनन में सक्षम होते हैं। जैविक कारकों के उदाहरण हैं जैसे कि पशु, पक्षी, पौधे, कवक और अन्य समान जीव हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है how do geographical thinking and concepts affect our daily decisions, explain any two ways. यानी भौगोलिक चिंतन और संकल्पनाएं हमारे दिन प्रतिदिन के निर्णयों को किस तरीके से प्रभावित करती हैं, किन्हीं दो तरीकों की व्याख्या कीजिए। देखो, physical geography is the study of natural features and phenomena.
On the planet's surface and our interactions with them. Geography doesn't just determine whether humans can live in a certain area or not. It is also determines people's lifestyle as they adapt to the available food and climate patterns. भौतिक भूगोल ग्रह की सतह पर प्राकृतिक विशेषताओं और घटनाओं और उनके साथ हमारी बातचीत का अध्ययन है। भूगोल केवल ये निर्धारित नहीं करता कि मनुष्य एक निश्चित क्षेत्र में रह सकता है या नहीं, यह लोगों की जीवन शैली को भी निर्धारित करता है क्योंकि वे उपलब्ध भोजन और जलवायु पैटर्न के अनुकूल होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, suggest any four measures to increase fish production in India, यानी भारत में मत्स्य उत्पादन को बढ़ाने के लिए कोई चार उपाय सुझाइए। There are several several ways to enhance a fishery. Stocking or adding fish to a body of water can done to the increased supplies of fish. Stocking is also done to encourage the growth of favored species or to introduce new species in waters. ठीक है, मत्स्य पालन को बढ़ाने के कई तरीके हैं। मछली की आपूर्ति बढ़ाने के लिए स्टॉकिंग या पानी से शरीर में मछली जोड़ने का काम किया जा सकता है। पसंदीदा प्रजातियों के विकास को प्रोत्साहित करने या पानी में नई प्रजातियों को पेश करने के लिए स्टॉकिंग भी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mention any two features of the crust, यानी भूपर्पटी की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। देखो, a crust is the outermost layer of a planet. The crust of the earth is composed of a great variety of igneous, uh, metamorphic and sedimentary rocks. The crust is underlain by the mantle. The upper part of the uh, mantle is composed mostly of peridotite, a rock denser than rocks common in the overlying crust. Crust किसी ग्रह की सबसे बाहरी परत है। पृथ्वी की पपड़ी आग्नेय कायांतरित और अवसादी चट्टानों की एक विशाल विविधता से बनी है। क्रस्ट को मेंटल द्वारा रेखांकित किया गया है। मेंटल का ऊपरी हिस्सा ज़्यादातर पेरी पेरिडोटाइट से बना होता है, जो ऊपरी क्रस्ट में आम चट्टानों की तुलना में एक चट्टान सघन होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें पूछा गया है, how many are the major religious communities in India, name the largest community of India, यानी भारत में प्रमुख धार्मिक समुदाय कितने हैं और भारत के सबसे बड़े समुदाय का नाम लिखिए। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से कुछ एक चार्ट टाइप दे रखा है। एक तरफ है आपका रिलीजियस ग्रुप यानी धार्मिक समूह, दूसरा है पॉपुलेशन 2011 परसेंटेज में, इसके अलावा है ग्रोथ यानी वृद्धि 2001 से लेकर के 11 तक। तो आप देख सकते हैं सारी लाइन्स हैं यहाँ पे। अगर हम धार्मिक समूह यानी रिलीजियस ग्रुप की बात करें तो इसमें हिंदुइज्म है यानी हिंदू धर्म, इसकी का जो है पॉपुलेशन कितनी है 79.8% और ग्रोथ कितनी है 16.8%। अगर हम इस्लाम की बात करें यानी इस्लाम धर्म के जो लोग हैं वो है जनसंख्या में तो है 14.23% और ग्रोथ है उनकी 24.6%। ऐसी आपकी जो ईसाई धर्म है यानी क्रिश्चियनिटी है उसमें जो है पॉपुलेशन है 2.30 यानी 30% और ऐसे ही ग्रोथ है इसमें 15.5%। सिक्किम्स की बात करें हम तो उसमें पॉपुलेशन है 1.72% और ग्रोथ है इसमें 8.4%।
ठीक है, और अगर इसमें पूछा गया है कि भारत के सबसे बड़े समुदाय का नाम क्या है, सो वो है Hindu community is the largest community in India, India यानी हिंदू समुदाय भारत में सबसे बड़ा समुदाय है। चलिए अगला क्वेश्चन है, why are our precious land resources under threat of degradation, explain. जो हमारा बहुमूल्य भूमि संसाधन है वो क्षरण की चुनौती के अंतर्गत क्यों है, ठीक है, डिक्रीज क्यों हो रहा है, <clears throat> डिग्रेडेशन क्यों हो रहा है, स्पष्ट कीजिए। The increasing demand for, for food, feed, fuels, including biofuels, and further linked to an increase in human population and a conversion of land through deforestation, environmental services, irrigation and population, among other issues, contributes significantly to land degradation. देखो क्या, क्या मतलब इसका वो चुनौती के अंतर्गत क्यों आ रहा है, स्पष्ट ये करना है कि भोजन, चारा, ईंधन, ईंधन चाहे वो जैव ईंधन सहित है ना, और चारे की बढ़ती मांग, मानव आबादी में वृद्धि और वनों की कटाई, पर्यावरण सेवाओं, सिंचाई और प्रदूषण के माध्यम से भूमि के रूपांतरण से जुड़ी हुई है, अन्य मुद्दों के साथ भूमि क्षरण में महत्वपूर्ण योगदान देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is there variation of salinity on different seas and oceans, explain with example. विभिन्न सागरों और महासागरों में लवणता में भिन्नता क्यों है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। देखो oceans can vary in salinity by you know deficiencies, over abundance of fresh water, evaporation हो, प्रेसिपिटेशन हो, as the measures of saltiness in given in the form of a concentration. Salt concentration varies as well because oceans do not stand still. ताज़े पानी की कमी या फिर अधिकता, वाष्पीकरण, वर्षा के कारण महासागरों की लवणता में भिन्नता हो सकती है, क्योंकि लवणता का माप एकाग्रता के रूप में दिया जाता है। नमक की सघनता भी बदलती रहती है क्योंकि महासागर स्थिर नहीं रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how are humans and animals affected by droughts, explain with examples. यानी जो मानव है और पशुधन है वो सूखे से, ड्रॉट से, सूखा मतलब जो सूखे की स्थिति हो जाती है उससे किस तरीके से प्रभावित है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। देखो plants and animals depend on water just like people. When a drought occurs, their food supply can shrink and their habitat, uh, habitat can be damaged. Lack of food and drinking water for wild animals, increase in disease in wild animals because of reduced food and water supplies. पेड़ पौधे और जानवर इंसानों की तरह ही पानी पर निर्भर हैं। जब सूखा पड़ता है तो उनकी खाद्य आपूर्ति कम हो सकती है और उनके आवास क्षतिग्रस्त हो सकते हैं। जंगली जानवरों के लिए भोजन और पीने के पानी की कमी, भोजन और पानी की आपूर्ति कम होने की वजह से जंगली जानवरों में रोग में वृद्धि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the main gas which contributes maximum share in the atmosphere, यानी उस मुख्य गैस का नाम बताइए जिसका वायुमंडल में सबसे ज़्यादा योगदान है। तो देखो वो है carbon dioxide is the gas that contributes maximum to the phenomena of global warming. Carbon dioxide is generated as a by product of cellular respiration as well as a consumption of fossil fuels. यानी जो कार्बन डाइऑक्साइड है वह गैस है जो ग्लोबल वार्मिंग की घटनाओं में सबसे ज़्यादा योगदान देती है। कार्बन डाइऑक्साइड सेलुलर श्वसन के साथ साथ जीवाश्म ईंधन के दहन के उपोत्पाद के रूप में उत्पन्न होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, define the term relative humidity, यानी सापेक्ष आर्द्रता का शब्द जो है ये, यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी, इसको परिभाषित कीजिए, इसकी डेफिनेशन दीजिए। देखो रिलेटिव ह्यूमिडिटी यानी R H refer to the moisture content water vapour of the atmosphere expressed as a percentage of the amount of moisture that can be retained by the atmosphere, moisture holding capacity at a given temperature and pressure without condensation. सापेक्षिक आर्द्रता यानी आर एच वातावरण की नमी सामग्री यानी जलवाष्प को संदर्भित करती है, जो नमी की मात्रा के प्रतिशत के रूप में व्यक्त की जाती है, जिसे किसी दिए गए तापमान पर वायुमंडल नमी धारण क्षमता द्वारा बनाए रखा जा सकता है और बिना संघनन के दबाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why has Kerala favourable sex ratio, यानी केरल में लिंग अनुपात अनुकूल क्यों है, लिंग अनुपात वहां पर सही ठीक ठाक क्यों है। The single fact that Kerala is the state with highest literacy rate in India should explain the high sex ratio in Kerala. People are educated and as a result there is not much distinction between a girl child and a boy child. So no female uh, foeticide and thus a healthy sex ratio. देखो एकमात्र तथ्य यह है कि जो केरल है वो भारत में उच्चतम साक्षरता दर वाला राज्य है, मतलब जो केरल है राज्य उसमें सबसे ज़्यादा साक्षरता पाई जाती है। केरल में उच्च लिंगानुपात की व्याख्या करनी चाहिए, लोग शिक्षित हैं वहाँ पर और इसी का ये रिजल्ट है कि एक लड़का और लड़की के बीच बहुत अंतर नहीं है और कन्या भ्रूण हत्या भी वहाँ पर नहीं है और इस तरीके से वहाँ पर एक स्वस्थ लिंग अनुपात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the layer lying between the core and lithosphere, यानी क्रोड़ और स्थल मंडल के बीच स्थित परत का नाम लिखिए। Below the lithosphere is the atmosphere layer, a much hotter and malleable portion of the upper mantle. The atmosphere begins at the bottom of the lithosphere and extends approximately 700 kilometer into the earth. Lithosphere के नीचे एस्थेनोस्फीयर परत है जो कि ऊपरी मंडल का बहुत गर्म और निंदनीय हिस्सा है। एस्थेनोस्फीयर लिथोस्फीयर के नीचे भाग से शुरू होता है और पृथ्वी में लगभग 700 किलोमीटर तक फैला होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है define the term epicentre. Epicentre का मतलब होता है अधिकेंद्र। तो अधिकेंद्र जो शब्द है इसको डिफाइन करिए, परिभाषा दीजिए। देखिए, the point on the earth surface where the effects of a sudden movement, earthquake जिसको बोलते हैं, आर फेल्ट मोस्ट स्ट्रांगली। पृथ्वी की सतह पर वह बिंदु जहां अचानक गति, गति का मतलब जहां पर भूकंप के प्रभाव सबसे अधिक तीव्रता से महसूस होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? एपिसेंटर यानी अधिकेंद्र। सो चलिए विद दिस हमने यहाँ पर 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर डिस्कस किए हैं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए thank you so much. Video को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा ये पूरी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मैं शेयर कर दूंगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। और अगर आपको solve assignment, solve practical, important question answers, previous year question paper, ये सारी चीज़ें चाहिए तो सभी चीज़ों का सोल्यूशन आपको हमारे ऐप पर मिलता है। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके अलावा Geography के Notes, Geography के पेपर का पैटर्न की वीडियो के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अगर आपके पास अदर Subjects हैं तो सभी की प्लेलिस्ट आप चैनल पर जाकर के चेक कर सकते हैं, अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास इंग्लिश है तो उसके लिए मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम है लर्न इंग्लिश बाय तबस्सुम, उसको भी ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Till then keep studying and Pi Study. Thank you so much and good bye.